हेलो HSBT के सभी स्टूडेंट, जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा था, जो आपसे रिलेटेड कोई भी अपडेट हो या फिर आप सभी स्टूडेंट की कोई भी प्रॉब्लम जिसका सोल्यूशन अगर आप लोगों को आपके एफर्ट से नहीं पता चलता है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram group का लिंक और साथ साथ पर्सनल WhatsApp नंबर भी डला है, जहां आप सभी स्टूडेंट अपनी सारी प्रॉब्लम, या वो आपके एग्जाम से रिलेटेड हो, आपके पेपर पैटर्न से रिलेटेड हो, आपके एग्जाम के क्वेश्चन से रिलेटेड हो, या कोई और भी प्रॉब्लम आप सभी स्टूडेंट तक आती है, तो आप सभी स्टूडेंट से मेरा पर्सनली रिक्वेस्ट है आप मेरे से शेयर करें और उससे रिलेटेड जो भी जेन्युइन सोल्यूशन होगा, जैसा भी तक मैं रखता आया हूँ, आगे भी आप सभी स्टूडेंट तक पहुँचाने की हंड्रेड परसेंट कोशिश करूँगा। जैसे कि पिछले एक दो दिनों से आप सभी स्टूडेंट के काफ़ी डिमांड थी अप्लाइड मैकेनिक्स के क्वेश्चन को लेके, और मैं अप्लाइड मैकेनिक्स और एक आपका इंग्लिश फोर्थ है, इसी दोनों के जो है ज़्यादा चांसेज है जो मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊँगा। और एक बात और बता दूं, आज का जो मैं आपको टॉपिक बता रहा हूं, अगर आपने इस टॉपिक को कर लिया, आप कई स्टूडेंट जिन्होंने फर्स्ट सेमेस्टर में मेरे से जो भी आपने टॉपिक लिया होगा तो आपको पता था पेपर उससे बाहर नहीं जाता, लेकिन मैं आपको बताना चाह रहा हूँ जितने भी मैं आपको टॉपिक बताऊँ, अगर आपने इसे अच्छे से कवर कर लिया तो मेरी गारंटी रही कल आपका जो पेपर है तीस तारीख को या एक तारीख को जो भी पेपर है पैंतालीस परसेंट आपके कंफर्म है। उसके ऊपर की बातें और डांगे मैं नहीं हाँकता, जो साठ में साठ आ जाएंगे ये बस कहने वाली बातें हैं। लेकिन जितना मैं आपको बताऊं, मिनिमम सर ने पैंतालीस बताया, मैक्सिमम पचपन, साठ आ ही नहीं सकता, इस बात की भी गारंटी मेरी रही। तो सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को कंप्लीटली देखें। और साथ साथ एक बात और बता दूं, अगर आप लोगों ने इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दिया, और इस वीडियो पे स्पेशली बता रहा हूं, अगर पचास सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाते हैं तो मजे की बात आप लोगों का मैथ और फिजिक्स का भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो अधिक से अधिक इसे शेयर करें। और साथ साथ अगर आप किसी भी ब्रांच के स्टूडेंट हो, चलो एक बात और क्लियर कर देता हूं, आपका सिविल है, मैकेनिकल है या इलेक्ट्रिकल है, और अगर आपके सिलेबस में अप्लाइड मैकेनिक्स है तो मजे की बात बताना चाह रहा हूँ आप लोगों की मैं दो से तीन फ्री क्लासेस लूँगा। उसके लिए ज्वाइन होने के लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा WhatsApp नंबर है, आप मुझे पर्सनली मैसेज करिए, सर मैं इस कॉलेज का, मेरा नाम ये है, मैं इस ब्रांच का स्टूडेंट हूँ और मुझे आप अप्लाइड मैकेनिक्स की क्लासेस में ज्वाइन कर दीजिए, आपको ग्रुप में ज्वाइन कर दूंगा, वहाँ आपको तीन से चार क्लासेस मैक्सिमम मैं लूँगा ताकि आपका पेपर जो है इजीली निकल जाए। और बताओ और कुछ हेल्प चाहिए? मुझे नहीं लगता। अरे यार अगर मैंने चार क्लासेस ले लिए ना, आप अपने सीनियर से पूछिएगा, सिविल में एक अक्सर गवर्नमेंट कॉलेज में कहावत कहा जाता है, अगर स्टूडेंट कोई है जो बिल्कुल मेहनत कर रहा है या तो उसी के सेवेंटी प्लस आएंगे परसेंटेज, या एक वो स्टूडेंट जो बिल्कुल नहीं पढ़ रहा है और आराम से मजे मार रहे हो, एग्जाम में उसका रिजल्ट आ जाता है, तो बच्चे और टीचर ऐसा कहा जाता है जो हो सकता है ये Civil World का स्टूडेंट है। तो ऐसे ही नहीं बेटा नाम कमाया है। आप लोग बिल्कुल घबराओ मत, जिन भी स्टूडेंट को ज्वाइन होना है विदाउट एनी चार्जेस, अभी बता रहा हूँ। और जब भी थर्ड सेमेस्टर की क्लासेज आएगी, जब अगर आप सिविल ब्रांच के हो तो आप लोग तब ज्वाइन करके अपनी तैयारी अच्छे से करिएगा। लेकिन मैं एक दो क्लासेस पढ़ाने के कभी भी कोई चार्जेस नहीं लेता, बस इतना करवा दूंगा ताकि आपके पेपर में अच्छे से मार्क्स आ जाए, बाद बाकी आप अपना देख लीजिएगा, ठीक है।
तो रही बात सर अप्लाइड मैकेनिक्स, सभी ब्रांच के बच्चों को बता रहा हूं जिनको भी ज्वाइन होना है, फ्री क्लासेज है बेटा, तीन से चार लूंगा, आपको टाइमिंग वाइमिंग सारे ग्रुप में मिल जाएगा, आप मुझे पर्सनली व्हाट्सअप करिएगा। रही बात सर अप्लाइड मैकेनिक्स, देखो बेटा अप्लाइड मैकेनिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है, मैं आप सभी स्टूडेंट को बता देता हूं, अगर आपकी अप्लाइड मैकेनिक्स पे पकड़ नहीं रही तो स्पेशली सिविल वाले, मैकेनिकल वाले, आप जब नेक्स्ट सेमेस्टर में जाओगे आपका एक सब्जेक्ट आएगा स्ट्रक्चर मैकेनिक्स, अपने टीचर से जाके पूछिएगा। स्ट्रक्चर मैकेनिक्स बिना अप्लाइड मैकेनिक्स के अगर आप ट्राई करोगे, ऐसा नहीं है करने के लिए तो यार सब कुछ ही पॉसिबल है, बट आपको ज़्यादा एफर्ट लगाना होगा। मैकेनिक्स इतना आसान सब्जेक्ट है, आप लोगों ने पता नहीं इसे क्यों बना रखा है, बहुत मजे वाला सब्जेक्ट है। अगर आप इसे इंटरेस्ट लेकर पढ़ोगे ना तो ऐसा सब्जेक्ट ही कुछ नहीं है। लेकिन अगर पेपर की बात करूं तो आपके टोटल टोटल छह से सात चैप्टर है, उस चैप्टर में से सबसे पहला चैप्टर है इंट्रोडक्शन। देखो बेटा इंट्रोडक्शन में पहले तो आपको ये करना है मैकेनिक्स क्या होता है, सभी स्टूडेंट को पता ही होगा। मैकेनिक्स के कितने ब्रांच होते होते हैं, स्टैटिक्स हो गया, डायनेमिक हो गया। अब अगर आपसे पेपर में पूछा जाए जो भाई स्टैटिक्स क्या है, आपका डायनेमिक क्या है, तो वो बातें I hope आप उसमें इजीली लिख सकते हो। तो रही बात पहले तो सर अप्लाइड मैकेनिक्स क्या होता है, आप इसके बारे में स्टडी कर लीजिएगा। इसके बाद इसमें क्या आप टाइप्स ऑफ मैकेनिक्स भी देख लेना, मैं आपको क्लियरली बता दूं। देन उसका क्वांटिटी और एक होता है यूनिट। सभी बच्चों को पता है फिजिकल क्वांटिटी वो क्वांटिटी जिसे आप मेजर कर सकते हो उसे फिजिकल क्वांटिटी कहते हैं। फिजिकल क्वांटिटी के दो टाइप है, एक फंडामेंटल क्वांटिटी, एक डिराइव्ड क्वांटिटी। फंडामेंटल क्वांटिटी उसे कहते हैं जो दूसरे पे डिपेंड नहीं होता। डिराइव्ड क्वांटिटी वो क्वांटिटी है जो फंडामेंटल क्वांटिटी पे डिपेंड है। आई होप अब आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। टोटल सात फंडामेंटल क्वांटिटी है, सातों का नाम यूनिट के साथ रखिएगा, पेपर में कोई एक पूछ लेगा, ठीक है। सेम ऐसा अगर यूनिट की बात की जाए, सर ने बताया यूनिट क्या है बेटा, किसी भी क्वांटिटी को इंडिकेट करने के लिए आप जिस वर्ड का यूज करते हो उसे हम यूनिट कहते हैं। जस्ट लाइक अगर आपसे कोई पूछे मास को किसमें मेजर करते हैं, केजी में, वेट को किस किसमें मेजर करते हैं, न्यूटन में, तो ये सारे क्या है, यूनिट है। क्योंकि कोई भी क्वांटिटी है अगर आपको उसको रिप्रेजेंट करना है तो रिप्रेजेंट करने के लिए आप जिस वर्ड का यूज करते हो उसे ही यूनिट कहते हैं। यूनिट के भी दो टाइप होते हैं, फंडामेंटल यूनिट एंड सर ने बताया ड्राइव्ड यूनिट, उसके बारे में एक बार अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा। रही बात सर सिस्टम ऑफ यूनिट, ये पेपर में कई बार पूछा गया क्वेश्चन है, write the system of unit. There are four system of unit, CGS unit, MKS unit, FPS unit और सर ने एक बताया आपका एसआई यूनिट है। चारों को अच्छे से देख लेना और ये पेपर में पूछा जाएगा। एक क्वेश्चन आता है बेटा रिजिड बॉडी, मैं कई स्टूडेंट को देखता हूं हर बार पेपर में पूछा जाता है और मैंने अक्सर कई बच्चों को देखे, क्वेश्चन भी चेक करता हूं, पता नहीं अंट संट की कहानी लिखते हैं। अरे यार सिंपली समझ लो, मैं आपको बहुत शॉर्ट तरीके से बताता हूँ। आपको लग रहा होगा सर अपडेट ही अच्छा देते हैं, बेटा टाइम नहीं मिलता, वरना मेरी क्लासेस जिस दिन लो लोगे ना मजा आ जाएगा, कोई सा सब्जेक्ट हो। देखो रिजिड बॉडी उस बॉडी को कहते हैं ना बेटा जिस पे फोर्स का कोई जल्दी इफेक्ट पड़ता ही नहीं। अब बोलोगे सर आप मुझे बोलो क्या मैं रिजिड बॉडी हूं? बोलो सर नहीं मैं नहीं हूं यार, क्या बात कर रहे हो आप मेरे को। अब अब जैसे मान लो ये हाथ है, सपोज कीजिए अगर मैं इस पे फोर्स लगाऊं, आप देखिएगा इस पे कोई ना कोई इफेक्ट आ रहा है, क्या ये रिजिड है? नहीं। लेकिन अगर एक एग्जाम्पल के तौर पे मानो एक ऐसा ऑब्जेक्ट है आपके पास, एक ऐसा ऑब्जेक्ट पे आप फोर्स लगा रहे हो लेकिन उसको कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, वो कह रहा है अरे मेरे को तुम कितना भी लोड लगा लो, मेरे में फोर्स लगाओ। फोर्स और लोड दोनों एक अलग चीज है, कभी ये कॉन्सेप्ट समझना। तो सर ने बताया रिजिड बॉडी उस बॉडी को कहते हैं जिसपे फोर्स का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। तो I hope आपके ये चारों कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। अगर आप कर लेते हो तो आपका पहला चैप्टर खत्म, इसके बाद इसमें कुछ मत देखना। सेकंड चैप्टर की बात आता है बेटा law of forces. Law of forces का सबसे important question define force. Force से क्या समझते हो? जब भी आप किसी बॉडी पे कुछ भी यार, अगर यार उसमें मोशन आ गया, आप समझो, अब जैसे पुश एंड पुल आप किसी भी बॉडी में हो रहा है ड्यू टू एनी रीजन, उससे सर ने क्या बताया, फोर्स कहते हैं। पेपर में पूछा जाता है write the unit of force, SI unit मैं आपको बता रहा हूं, तो बेटा याद रखना newton is the SI unit of force. और अगर आपसे पेपर में पूछा जाए सीजीएस यूनिट क्या होता है, तो फोर्स का यूनिट सीजीएस है, यूनिट डाइन है, और एक न्यूटन में ten to the power five dyne होते हैं। पेपर में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, जो आप फोर्स की यूनिट लिखिए न्यूटन, फोर्स की सीजीएस यूनिट लिखिए, सर ने क्या बताया डाइन होता है, और एक यूनिट में ten to the power five dyne होते हैं। I hope यहां तक कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट है बेटा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फोर्स, मतलब किन बातों पे, एक आपका मैग्नीट्यूड हो गया, एक डायरेक्शन हो गया, एक मोशन, ये सारी बातें देख लीजिएगा। Second effect of force, force का क्या इफेक्ट है? अरे यार बहुत इफेक्ट है फोर्स के। अगर आपके पेपर में पांच नंबर में पूछ ले write the effect of force, सबसे पहला इफेक्ट तो किसी भी बॉडी को अगर आपको मोशन में लाना है तो आपको फोर्स लगाने की जरूरत पड़ेगी। जैसे मान लो ये मेरी गाड़ी है, ये रुकी हुई है भाई, अब मुझे इसको मूव करना है, तो यार सर ने एक काम किया, सपोज करो मेरे गाड़ी का पेट्रोल हो गया खत्म, तो मैं इसका हैंडल पकड़ूंगा, पीछे अपना एक चेला लूंगा, बोलूंगा लगा बेटा धक्का, वो लगाएगा और ये मोशन में आएगा। तो जब अगर ये बॉडी मोशन में आ रहा है तो पहला इफेक्ट तो यहीं से क्लियर हो गया। बोलो बच्चों हाँ या ना, हुआ या नहीं। सेकंड इफेक्ट ये है, अब मान लो कोई बॉडी मोशन में, अब मैं कोई दौड़ के जा रहा हूं और मुझे आगे रुकना है, तो अब जैसे कोई आगे खड़ा है, अब उसने आया एकदम से मैं मोशन में हूं, दौड़ रहा हूं और उसने रोक दिया, तो अगर किसी बॉडी स्टेशनरी कंडीशन में है, उसे मोशन मतलब क्या करना है, उसे रनिंग कंडीशन में लाना है, फोर्स की जरूरत है। अगर कोई बॉडी रनिंग कंडीशन में है, उसको रोकना है, फोर्स की जरूरत है। किसी बॉडी का डायरेक्शन चेंज करना है, फोर्स का काम पड़ेगा। किसी चीज का शेप चेंज करना है, फोर्स की जरूरत है। अरे यार चार बातें तो मैंने ऐसे ही चेंज कर दी। फोर्स क्या सब इफेक्ट करता है? पहला इट चेंज द, सारे बच्चे बोलो पोजीशन, इट चेंज द, सारे बच्चे बोलो शेप। थर्ड सर ने बताया इट इंक्रीज द, किसी भी बॉडी को बेटा अगर मोशन में लाना है आपको फोर्स की जरूरत पड़ेगी। कोई भी बॉडी मोशन में है उसे रेस्ट में लाना है आपको फोर्स की जरूरत पड़ेगी। तो यही है इफेक्ट ऑफ फोर्स। I hope आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है टाइप ऑफ फोर्स सिस्टम। अरे यार दो टाइप, एक कोप्लानर होगा एक नॉन कोप्लानर होगा, बस इतना देखना। अब ये नहीं अब उसका चार्ट याद कर रहे हो, कोप्लानर के दो टाइप होते हैं, नॉन कोप्लानर, अरे यार ये सारी कहानी रहने दो। अगर आपसे कोई पूछे फोर्स सिस्टम से क्या समझते हो, सर ने सिंपली बताया फोर्स को इंडिकेट करने के लिए कई सारे मेरे पास फोर्स है, कोई हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जा रहा है, कोई वर्टिकल डायरेक्शन में जा रहा है, कोई पैरेलल टू ईच अदर है, कोई परपेंडिकुलर टू ईच अदर है। इस सबको रिप्रेजेंट करने के लिए हम जिस सिस्टम का यूज करते हैं उस सिस्टम को सर ने बताया फोर्स सिस्टम कहते हैं। बताओ इतना सिंपल टर्म है, पता नहीं आप बुक क्यों रट रहे हो यार। सर ने क्या बताया, कई सारे फोर्सेज है, आई हैव मैनी फोर्सेज।
There are के कई अलग अलग प्रॉपर्टी है सब फोर्स को, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए सर ने क्या किया, एक सिस्टम का यूज किया है बेटा। उसी सिस्टम को फोर्स सिस्टम कहते हैं। फोर्स सिस्टम के बेसिकली दो टाइप होते हैं, coplanar force system, non coplanar force system. इसकी कहानी आप एक बार बुक में पढ़ लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि वीडियो को शॉर्ट फटाफट खत्म करना है। सेकंड है आपका टाइप्स ऑफ फोर्स सिस्टम बता दिया। इन तीनों में से आपके एक तो बेटा पैरेललोग्राम लॉ ऑफ फोर्सेस, एक ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्सेस और एक आपका लैमीज थ्योरम। इन तीनों टॉपिक को कर लीजिएगा। मैंने एक बच्चे से पूछा, बेटा एक बात बता, parallelogram law of forces and triangle law of forces का क्या काम है? कहते हैं सर काम नहीं पता, बस हमें इतना पता है पैरेललोग्राम लॉ ऑफ फोर्सेस है। बहुत सिंपल, अगर आपसे कोई एक नंबर में पूछे, मैंने आपको खड़ा किया बेटा स्टैंड अप, आप खड़े हो गए क्लास में, मतलब बता ये दोनों पढ़ तो रहा है लेकिन इस दोनों को क्यों पढ़ा जाता है? अब बोलोगे सर पढ़ा जाता है कुछ नहीं, रिजल्टेंट कैलकुलेट करने के लिए। कोई भी फोर्स है उस फोर्स का रिजल्टेंट कैलकुलेट करना है तो उस रिजल्टेंट को कैलकुलेट करने के लिए आप दो, बेसिकली दो ही है, एक तो बेटा आपका पैरेललोग्राम लॉ ऑफ फोर्सेस है, एक आपका ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्सेस है। अब यहाँ पे कई बच्चे दिमाग लगाते हैं सर उसमें लिखा हुआ है कोप्लानर एंड सेंटर, वो चीजें छोड़ो, सर ने सिंपली बताया, शायद आप लोगों को पैरेललोग्राम लॉ ऑफ फोर्सेस का फॉर्मूला भी पता होगा, रूट अंदर में एफ वन का स्क्वायर प्लस में एफ टू का स्क्वायर प्लस में two F one F two, ये होता है आपका कॉस थीटा। ये है ना भाई रिजल्टेंट कैलकुलेट करने का फॉर्मूला। अगर ये दो फोर्स है, ये आपका एफ वन है, ये आपका एफ टू है, मैंने कह दिया आप मुझे इसका रिजल्टेंट कैलकुलेट करके बताओ, तो रिजल्टेंट का फॉर्मूला होता है एफ वन का स्क्वायर प्लस में सर ने बताया एफ टू का स्क्वायर प्लस में टू एफ वन एफ टू और सर ने बताया कॉस थीटा। ये सारे कॉन्सेप्ट है जो आपको अच्छे तरीके से आनी चाहिए। एक ट्रायंगल लॉ ऑफ फोर्सेस और एक आपका लैमिस थ्योरम, ये तीनों मैं आपको क्लासेस में करवाऊंगा, घबराने की जरूरत नहीं है। बहुत सिंपल टर्म में मैं बच्चों को समझाता हूँ। लैमिस थ्योरम बच्चे रट रहे बिना बात करे, यार कुछ नहीं है लैमिस, टुच्चा भर टॉपिक है, कुछ मत करो। एक बात बताओ, बहुत सिंपल मैं आपको बता दूं, देखो ये आपके सपोज करिए ये एक पॉइंट है, एक फोर्स, ये आपका पहला फोर्स सपोज करिए, ये आपका दूसरा फोर्स और ये मान लीजिए बेटा आपका तीसरा एफ थ्री फोर्स है। अब मुझे क्या करना है, ये एफ थ्री फोर्स है बेटा, सिंपली याद रखो, पहले एफ थ्री लिख लो। एफ थ्री के ठीक अपोजिट जो आपके दो रिजल्टेंट है, इसके बीच का जो भी एंगल है उसको आप साइन के फॉर्म में लिख लो। अब जैसे मान लीजिए मैंने कह दिया एफ वन है, एफ वन के दो अपोजिट जो फोर्स है ये दोनों बच गए, इसको आप साइन के फॉर्म में लिख लो। अब मैं कहता हूं एफ टू की बात बताओ, एफ टू के दो अपोजिट ये है, इन दोनों का। अब इसमें आप क्या रट रहे हो मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा, इस बात को थोड़ा ध्यान से देखना। जैसे आप देखोगे यहाँ पे होगा एफ वन अपॉन में साइन अल्फा, फिर आपके पास होगा एफ टू अपॉन में साइन बीटा, और फिर होगा आपके पास एफ थ्री अपॉन में साइन गामा, कुछ भी रहे तो इट मीन्स क्या है, एफ वन अपॉन में साइन अल्फा। आप जब ध्यान से देखिएगा, मैं जो टॉपिक कह रहा हूं आज आप इसे कर लो। ये आपके पास तीन फोर्स है, सपोज करो ये आपका एफ वन है, ये आपका एफ टू है, ये आपका एफ थ्री है, तीन फोर्सेज है। अब ये आपके पास अल्फा है, तो सर ने क्या बताया F1 के अपोजिट जो दो फोर्सेज है उनके बीच का एंगल, तो साइन और ये क्या दिख रहा है, सर ने बताया अल्फा। देखिए ये F1 फोर्स है, इन दोनों के बीच में ये रहा। अब अगर मैं F3 की बात करूं, आप सभी बच्चे बताओ F3 की बात की जाए सर ये दोनों अपोजिट, तो इसके बीच का जो होगा, अब मान लीजिए ये आपका बीटा है, तो सर ये हो गया F2, या सपोज करिए इसे गामा ले लीजिए, ठीक है। F2 F1 में सर ने बताया साइन गामा। अब रही बात आपके पास F2 की बात हो रही है, F3 का कर लिया, अब F3 के अपोजिट दो फोर्स ये है, अब आप इसका मान लीजिए F3, सर ने बताया साइन बीटा। ये आपका रहा लैमीज थ्योरम। इसमें क्या रट रहे हो आप लोग बुक से, समझ आ गया कॉन्सेप्ट क्लियर। जब आपके पास ये फोर्स वाला चैप्टर कंप्लीट हो जाए देन आप पढ़ोगे मोमेंट। मोमेंट ऐसा कोई सब्जेक्ट ही नहीं है, चैप्टर ही नहीं है। अगर आपसे कोई पूछता है ना मोमेंट क्या है, सिंपली जवाब दीजिए फोर्स को। अगर आप देखो बेटा मोमेंट कैलकुलेट करने के लिए आपके पास फोर्स भी होना चाहिए, डिस्टेंस भी होना चाहिए। तो moment is a product of force and perpendicular distance, that's all in one word. It means जब भी अगर मैं आपको कह देता हूं, मैंने एक स्टूडेंट से पूछा, मैं बोला बेटा एक बात बता, ये बॉडी है, इस पे दो किलो न्यूटन का लोड लग रहा है, इनके बीच का डिस्टेंस दो मीटर है, मुझे बता यहाँ पे क्या मोमेंट लगेगा। बच्चा कहता पता नहीं। अरे यार अभी तो आपने पढ़ा मोमेंट का फॉर्मूला होता है फोर्स इंटू डिस्टेंस, फोर्स क्या है दो, डिस्टेंस क्या है सर ने बताया दो, ये आपके पास आया चार किलो न्यूटन मीटर। और फोर्स की यूनिट याद रखना न्यूटन मीटर या किलो न्यूटन मीटर। उसके types of moment, clockwise moment, anti clockwise moment. अगर रोटेशन क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है फोर्स का उसे क्लॉकवाइज मोमेंट कहेंगे, अगर रोटेशन फोर्स का एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है उसे एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट कहेंगे। इसमें क्या दिमाग लगा रहे हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है वेरिग्नन्स थ्योरम ऑफ मोमेंट, सबसे इजी टॉपिक, इससे टॉपिक कोई इजी हो ही नहीं सकता, आप करिएगा ना समझ आए मैं आपको क्लास में करवाऊंगा। नेक्स्ट है आपके पास laws of moment, sum of clockwise moment is equal to sum of anti clockwise moment. ये क्या है, सर ने बताया law of moment. It means अगर आपके बॉडी पे कई सारे क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट लग रहे हो तो सर ने बताया sum of clockwise moment is equal to sum of anti clockwise moment is the law of moment. Concept clear, इसको डिटेल में मैं आपको करवाऊंगा। नेक्स्ट रही बात sir lever and type of lever, इससे आसान कोई टॉपिक ही नहीं है। लीवर और एक आपका कपल, इन दोनों टॉपिक को करिएगा, ये आपके पेपर में पूछे जाते हैं, कई बार पूछा गया है टाइप्स ऑफ लीवर को लेके और टाइप्स ऑफ कपल को लेके। अगर आप मोमेंट कर लेते हो फिर आपका चैप्टर है फ्रिक्शन। फ्रिक्शन ऐसा सब्जेक्ट चैप्टर कोई है ही नहीं। फ्रिक्शन क्या है, फ्रिक्शन क्या आपको पता होनी चाहिए। बेसिकली बेटा तीन टाइप होते हैं, स्टैटिक फ्रिक्शन, डायनेमिक फ्रिक्शन और एक होता है लिमिटिंग फ्रिक्शन। स्टैटिक फ्रिक्शन, सबसे पहले एक बात बताओ बेटा, जब भी कोई चीज रुका हुआ हो या चल रहा हो तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में जो फोर्स लगता है उसी फोर्स को फ्रिक्शन कहते हैं। फ्रिक्शन बेसिकली दो टाइप के, एक स्टैटिक से एक डायनेमिक है। डायनेमिक के दो होते हैं, रोलिंग होते हैं और सर ने बताया स्लाइडिंग होते हैं। कई सारे टीचर भी देखते हैं मेरी वीडियो को, बोलेंगे आपने तीन कैसे बता दिया जी, डिप्लोमा वाले हो तो जितना मैं बता रहा हूं उतना समझो। देखो अगर पूछा जाए राइट द टाइप्स ऑफ, सर ने बताया फ्रिक्शन, तो बोलिएगा there are three types of friction, statics, dynamic, limiting.
अगर पेपर पूछा जाए डायनेमिक फ्रिक्शन के टाइप बताओ, सर ने बताया डायनेमिक फ्रिक्शन के दो टाइप होते हैं, दोनों का नाम याद रखना, स्लाइडिंग फ्रिक्शन, रोलिंग फ्रिक्शन। मैंने एक स्टूडेंट से पूछा बेटा बताओ what do you mean by static friction, कहता सर पता I don't know about it, friction opposite force is. अरे यार सिंपली याद रखो, कोई बॉडी आप फोर्स लगा रहे हो रुके हुए कंडीशन में है तो वो जो फ्रिक्शन लग रहा है अपोजिट डायरेक्शन में उसे स्टैटिक फ्रिक्शन कहते हैं। अब मैं चल रहा हूं, चल रहा हूं ना, आप देख रहे हो, तब जो फ्रिक्शन लग रहा है अपोजिट डायरेक्शन में उसे क्या पढ़ेंगे, डायनेमिक। डायनेमिक के दो होते हैं, रोलिंग, स्लाइडिंग। अगर आप रोल करते हुए जा रहे हो रोलिंग फ्रिक्शन, स्लाइड करते हुए जा रहे हो स्लाइडिंग फ्रिक्शन। एक स्टूडेंट से मैंने पूछा बेटा what is meaning of limiting friction, कहता सर लिमिटिंग फ्रिक्शन बहुत simple, maximum value of static friction is called limiting friction. It means अब जैसे मान लो कोई ऐसा एक डब्बा है, ठीक है, सपोज कीजिए कोई बॉक्स है, अब मैं उस पर फोर्स लगा रहा हूं लेकिन उसमें कोई मूवमेंट नहीं आ रहा, स्टैटिक फ्रिक्शन है। लेकिन हल्का सा ज्यादा मैंने और लोड लगा दिया, उसमें मूवमेंट स्टार्ट आ गया। तो जिस लोड पे, ऐसे समझो maximum value of static friction, मतलब मैंने जिस लोड पे स्टैटिक फ्रिक्शन को क्रॉस करके डब्बा को आगे कर दिया, उस फ्रिक्शन को क्या पढ़ते हैं, सर ने बताया लिमिटिंग फ्रिक्शन। क्या समझे, रुके हुए कंडीशन में कोई बॉक्स है, मैं लोड लगा रहा हूं, अपोजिट डायरेक्शन फ्रिक्शन लग रहा है, लोड बक्सा आगे नहीं जा रहा है, कौन सा फ्रिक्शन, स्टैटिक फ्रिक्शन। अब मैं चल रहा हूं या कोई बक्से को मैं आराम से ऐसे लेके जा रहा हूं, कौन सा फ्रिक्शन, डायनेमिक फ्रिक्शन। क्यों? क्योंकि रोल चल, चलते हुए कंडीशन, रनिंग कंडीशन में। अब मैं आपको कहूं लिमिटिंग फ्रिक्शन, सर ने बताया maximum value of static friction, मतलब मैं बक्से को लेके जहां स्टैटिक रहे फिर लोड लगाया, मैक्सिमम लोड गया, चलना स्टार्ट हो गया, उसे क्या पढ़ेंगे, लिमिटिंग फ्रिक्शन। आई होप आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। देन उसके बाद पेपर में पूछा जाता है लिमिटिंग फ्रिक्शन, सर ने बताया maximum value of friction is called limiting friction. Type of friction, there are three types of friction, static friction, dynamic friction, limiting friction. Dynamic के दो होते हैं, rolling friction, sliding friction. I hope concept clear होना चाहिए। Next coefficient of friction, very simple, it is ratio of F upon में आर। अब बोलोगे sir what is meaning of F, limiting friction, what is meaning of R, normal reaction. It means coefficient of friction is the ratio of limiting friction to the normal reaction. What is meaning of normal reaction in horizontal plane? वो सिंपल, जो बॉडी का मास हो वो इसके नॉर्मल रिएक्शन के बराबर होता है। भावनाओं को समझ रहे हो बेटा, ऐसा नहीं है सर सिर्फ अपडेट ही अच्छा देते हैं। इंजीनियरिंग के मैं आपको बताता हूँ, civil engineering के 23 सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ मैं अकेला, जो बच्चे पढ़ते हैं उनसे पूछिए। और आज तक मैंने कभी क्लास में हो या ऑफलाइन हो या ऑनलाइन हो, मैंने कभी बुक पलटा के नहीं देखी साहब, मेहनत की है। ये बॉडी वेट ऐसे ही नहीं घट रहा साहब, रात रात भर अभी भी जाग के, ऐसा नहीं है अब लाइफ सेटल है, बढ़िया सैलरी आ रही है, बढ़िया ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेज आ रही है, लेकिन नहीं अभी भी पढ़ना है। क्यों, समझ गए ना, ये ऐसे ही नहीं आता, मेहनत करना पड़ता है, ठीक है। आप भी करो, पूरा सिलेबस रटो। एंगल ऑफ रिपोज बहुत simple, angle of repose is the maximum value of, sir ने क्या बताया, कोई भी बॉडी। अब बेटा देखो, आपने गौर किया होगा, जब हम हॉरिजॉन्टल प्लेन पे चलते हैं, ऐसा प्लेन है, आप देखोगे साइकिल यहां से यहां नहीं जाने, लेकिन अगर मैं इसे थोड़ा उठा दूं, अब आप दिमाग लगाइए, तो यहां जो फ्रिक्शन बनता है ना बेटा, जिस एंगल पे कोई बॉडी स्लाइड करना स्टार्ट कर जाए, बॉडी रखा है कोई स्लाइडिंग नहीं है, मैंने थोड़ा सा उठा दिया, स्लाइड कर रहा है, तो यहां जो एंगल बनेगा ना with respect to horizontal plane, उसी को कहते हैं, सर ने बताया एंगल ऑफ रिपोज। और एक होता है angle of friction. Angle of friction is the angle between Normal reaction and resultant force of friction. अब बच्चे बोलेंगे सर ये नई कहानी क्या बता रहे हो, बहुत सिंपल समझा दो, अगर बोलो चलो समझते हैं। ये होता ना अगर मैं टॉपिक पे पढ़ाने आता ना तो फिर रुके नहीं जाता मेरे से। देखिए ये मान लीजिए कोई बॉडी है, ठीक है बेटा, अब होता क्या है, इसका वेट नीचे एक्ट होगा और जितना वेट है उतना ही रिजल्टेंट एक्ट होगा हॉरिजॉन्टल प्लेन पे, ठीक है। तो मेरा कहना क्या है, एक आप देखिएगा इधर की तरफ आपका नॉर्मल रिएक्शन होगा, ये आपका फोर्स लग रहा है अपोजिट डायरेक्शन में जिसे लिमिटिंग फ्रिक्शन कहते हैं। अब आपको पता है दो फोर्स के बीच में एक रिजल्टेंट एक्ट होता है, ये तो इतना पता है, और इसे कहेंगे रिजल्टेंट फोर्स ऑफ फ्रिक्शन, और ये है नॉर्मल रिएक्शन। इन दोनों के जो बीच का एंगल होता है ना बेटा, इसी एंगल को पढ़ा जाता है angle of friction. Concept clear. और कोई बॉडी मान लो ऐसा रहा और ये आपकी बाइक है, यहाँ पे स्लाइड करना स्टार्ट कर जाए, इस एंगल को पढ़ेंगे angle of repose. Concept clear हो जाना चाहिए जहां तक मुझे लग रहा है। हो गया, और कुछ बच गया क्या? हाँ, उसके बाद है लॉ ऑफ फ्रिक्शन, स्टैटिक्स का डायनेमिक का आप देख लेना, और इंपॉर्टेंस ऑफ फ्रिक्शन मतलब harmful effect of friction, and sir ने बताया useful effect of friction and how to reduce friction, ये चारों टॉपिक आपको करने हैं। फिर मशीन की बात आती है, मशीन में चार topic, simple machine, compound machine, usages of machine and law of machine, ये देख लीजिएगा, बहुत आसान टॉपिक है, खुद से करोगे हो जाएगा। देन आता है centre of gravity. Centre of gravity बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सीजी से आप क्या समझते हो, डिफाइन सीजी। अरे यार बहुत सिंपल, आसान, बहुत आसान टॉपिक है सेंटर ऑफ ग्रेविटी। बातों को समझो, अगर आप इसको ज्यादा डीप में पढ़ोगे बहुत मेहनत का काम है, अगर आप ऊपर ऊपर पढ़ोगे डिप्लोमा के लिए सर ने बताया centre of gravity is the point where the whole weight of body is act, मतलब जहां पे पूरे बॉडी के वेट का रिजल्टेंट एक्ट होता है ना बेटा, जिस पॉइंट पे, उसी पॉइंट को सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहते हैं। एक होता है सेंट्रॉइड, वो पॉइंट जहां पे पूरे बॉडी का कोई लेमिना का एरिया का पॉइंट एक्ट करे, उस पॉइंट को क्या पढ़ा जाता है, सेंट्रॉइड। और मेथड टू फाइंड सीजी, चार मेथड है, मोमेंट एरिया मेथड होगा, देर आर और भी होंगे, ग्राफिकल मेथड होगा, ज्योमेट्रिकल मेथड होगा, और एक मेथड है देखना। ये करने के बाद आपको इन तीनों सेक्शन का क्या निकालना है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालना है। अगर आपको जितना सर ने बताया अगर आप उतना कर लेते हो एग्जाम वाले दिन, अगर मेरी इस वीडियो को आपने अच्छे से देख भी लिया ना बेटा, कुछ क्वेश्चन तो ऐसे हैं सेम आ जाएंगे, तो इसलिए वीडियो को लाइक किए बिना अगर गए, बिना शेयर किए गए, अगला वीडियो नहीं आएगा, याद रखिएगा इस बात को। और साथ साथ जिन्हें भी क्लास में ज्वाइन होना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर डला है, विदाउट एनी फीस मैं चार क्लासेस लूंगा, पढ़ के देखना और फिर बताना अप्लाइड मैकेनिक्स की कोई औकात है आपके सामने। तो इसी के साथ मैं अपनी इस वीडियो को यहीं खत्म करता हूं। और एक बात और बता दूं, न्यूमेरिकल करना है आपको सेंटर ऑफ ग्रेविटी का, L section, T section, I section, उसके बाद टाइप ऑफ फ्रिक्शन का, फ्रिक्शन वाले चैप्टर का, हॉरिजॉन्टल प्लेन का न्यूमेरिकल करिएगा, और एक आपको फोर्स वाले चैप्टर का करना है। अगर फोर्स में न्यूमेरिकल पूछ ले या इन तीनों में से किसी एक का थ्योरम पूछेगा। तो इसी के साथ मैं अपनी इस वीडियो को यहीं खत्म करता हूं। मिलते हैं next video, next update, next pattern के साथ। Bye love you, I hope हमारे सारे स्टूडेंट ठीक होंगे। बाय।